वेलकम बैक टो माई चैनल रितुस कुगिंग पैशन आज हम क्रिस्पी कॉन बनाएंगे यह बहुत ही एजी और बहुत ही जर्पट बनने वाली एक रेसिपी है तो आईए इससे शुरू करते हैं इसे कैसे करके बनाते हैं अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चै आठाल लेंगे और फिर इस निकाल देंगे पबाल है यह तो यह दिकिए हैं इस मेरे लागे इसके लिए और कुल सब्सक्ता कर में चैनकद सब्सक्राइब करके दालेंगे यह लालर मींच पारडर दीडिटिन तो यह दिखिए है यह हमने अच्छे से इसे मिला लिया है इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो कॉन फ्लावर है वो कॉन के साथ मिक्स हो जाए तो यह हमारा मिक्स करना हो गया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए हमने कड़ाई पे तेल ले लिया है तेल के आष्छे से और समच की मदद से हम थोड़ा सा कॉन लेंगे और फिर इसको रिष्भ और फ्राइख करेंगे इसको इसको करने बग्ध आपको ध्यान रखना है अगर बहुत ही करम तेल में आप डालेंगे तो यह फूट कर बहार आजाएगा तो इसके लिए आप चाहे तो कड़ाय की ऊपर एक बटन या धकन हलका सा लगा देना ताकि यह बाहर ना आ सके तो इसे हम अब बहुत ही अच्छे से फ्राइ करेंगे प्रिस्पी होने तक तो य दिखिए यह हमारा फ्राइ हो गया है अब हम उसे कि सित में निकाल लेते हैं और इस है थावस भागी जो है वो भी विफ्राइग कर लेते है तो यह कि ऐसी तरह से हमें दूसरा बैच भी फ्राइग अब हम इसे एक कर Elise में ले लिया है इसके अंधर हम छोटा सब याया है 21 क चॉप कर लिया है देंगे अंदर और फिर इसके अंदर हम निम्बू का रज डालेंगे हाफ निम्बू लिया है रज डालेंगे इसकी बाद इसमें हम थोड़ा सा हैरा धनिया डाल देंगे और फिर इसको हम अच्छे से एक चमस की मदद से मिक्स कर लेंगे आप जाए तो इसमें थोड़ा सा चार्क साला भी एट कर सकते हैं। हमने प्यायोज और हडिया नीमभू हैट किया है तो यह हमरा मेक्स करना हो गया हैं अब हम इसे सर्ब कर लेते हैं पलेट में Stephen कर लिया है यह खाने में भी बहुत बड़ीया लगता है आप इसे स्नैक्स की रूप में खा सकते हैं तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राइब आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सबसके जरूर बताना और बिल बैटन को दबा देना ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो डालू आपके पास नटिफिकेशन चला जाए तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ